Hello friends, welcome to best English classes. मैं हूं प्रतीक तंवर और आज हम लोग पढ़ रहे हैं इंग्लिश पोइट John Milton की sonnet 7, how soon hath time. यहाँ पर मिल्टन ये बात कर रहे हैं कि कितना जल्दी समय गुजर जाता है, कितनी छोटी सी ज़िंदगी होती है और इस छोटी सी ज़िंदगी में मैं कुछ बड़ा नहीं कर पाया। जब मैं जवान था, अपने घर में रहता था, तब बहुत सालों तक तो मैंने कुछ पब्लिश ही नहीं किया। और उसके बाद वो पोएम में अपने आप को कंफर्ट करते हैं रिलीजन की तरफ बढ़ते हुए कि मैं वही अकम्प्लिश करूँगा जो ईश्वर मुझसे चाहेगा, ना उससे कम ना उससे ज़्यादा। तो यहाँ पर कई रिलीजियस डिबेट्स का एक थोड़ा सा हमें देखने को मिलता है फील। मिल्टन इस बात को रिजेक्ट कर देते हैं कि ज़िंदगी हमें कुछ काम करने के लिए मिली है। ये कैथोलिसिज्म का विचार है। जो कैथोलिक्स होते हैं क्रिश्चियन, वो इस पर विश्वास करते हैं कि ज़िंदगी ईश्वर से जुड़ी हुई है, सिर्फ काम से नहीं, और इंसान वही काम करेगा जो उसे ईश्वर कहेगा। आइए अब इसका लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन मैं आपको बताता हूँ। How soon hath time the subtle thief of youth stolen on his wing my three and twentieth year. Speaker यहाँ पे विलाप कर रहा है कि कितनी जल्दी समय गुजर गया। ये समय एक चोर जैसा है जो लोगों से उनकी जवानी चुरा लेता है। उसने मुझसे ट्वेंटी थर्ड ईयर चुरा लिए। My hasting days fly on with full career, but my late spring no bud or blossom sheweth. मेरे दिन तेजी से गुजर गए, मैंने कुछ सब्सटैंशियल चीज़ प्रोड्यूस नहीं करी। Perhaps my semblance might deceive the truth that I to manhood am arrived so near. मैं अब फिजिकली एक आदमी जैसा नहीं दिखता जो मैं बनने जा रहा हूँ। And inward ripeness doth much less appear that some more timely happy spirits endueth. हालांकि मेरे अंदर पोटेंशियल है, पर फिर भी मैं इम्प्रेसिव नहीं दिखता या प्रॉमिसिंग नहीं दिखता उन लोगों के मुकाबले जिन्होंने कम समय में भी कुछ अकम्प्लिश कर लिया। Yet be it less or more or soon or slow, it shall be still in strictest measure even to that same lot. Lot का मतलब होता है भाग्य।
बट चाहे छोटा हो या बड़ा हो, कुछ भी हो, आज नहीं तो कल, जो भी मैं करता हूँ वो उतना ही होगा जितना मेरे फेट में है, मेरे भाग्य में है, उससे कम या ज़्यादा नहीं हो सकता। However mean or high toward which time leads me and the will of heaven. चाहे मेरी ज़िंदगी कितनी भी मंडेन हो, साधारण हो, वो उतना ही समय होगा जितना कि ईश्वर ने मेरे लिए सोचा है। All is if I have grace to use it so as ever in my great task master's eye. अगर मैं ईश्वर की इच्छा को पूरा कर पाऊँ तो ये तभी संभव है जब उसकी ग्रेस मुझ पर हो, उसकी दया मुझ पर हो, और सब कुछ वैसा ही होगा जैसा ईश्वर ने मेरे लिए डिज़ाइन किया है। जो ग्रेट टास्क मास्टर हैं उनकी आंखों ने जो मेरे लिए सोचा है वही होगा। दोस्तों, इसकी थीम क्या है इस sonnet की? एक तो इसकी थीम है वर्क, एम्बिशन और एजिंग। इसके अलावा फेथ, ग्रेस और सेल्फ सरेंडर, ये भी इसकी थीम है। I hope मेरी ये छोटी सी कोशिश आपको पसंद आई होगी। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करो, बेल बटन को टिक करो ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको मिल पाएँ। अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करो और कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दो। कोई और भी ऐसे टॉपिक हैं जिनकी हिंदी आप चाहते हैं तो मुझे बताओ। आज के लिए इतना ही। Thank you so much. फिर मिलेंगे एक और टॉपिक के साथ।